हेलो दोस्तों, SPERM का हमारे सीमेन के अंदर एक अनुचित अनुपात का होना ज़रूरी है। बहुत सारे लोगों ने हमें कमेंट्स और व्हाट्सएप करके बताया कि उनके सीमेन के अंदर यानी वीर्य के अंदर जो SPERM की क्वांटिटी है और मोटिलिटी रेट वो बहुत कम है और वो उसके लिए दवाई जाते हैं। दोस्तों, मैंने बहुत सारे घरेलू नुस्खे भी आपको बनाने सिखाए हैं SPERM को बढ़ाने के लिए, जिसमें आप सफ़ेद मूसली का सेवन कर सकते हैं, आप उसके साथ काली मूसली का भी सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसमें और कुछ चीज़ें जैसे मगज़ बादाम है, मगज़ पिस्ता है, छुआरे हैं, इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे भी आपकी सीमेन क्वालिटी भी इंक्रीज़ होती है और आपके SPERM की क्वांटिटी और मोटिलिटी रेट भी इंक्रीज़ होता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप एक स्पेशल प्रोडक्ट की तलाश में हैं, आप चाहते हैं कि कोई प्रोडक्ट, यूनानी प्रोडक्ट आपको मिले, तो मैं ज़रूर आपको प्रेस्क्राइब करूंगा। SEMEN PRO के नाम से ये प्रोडक्ट आता है, जो कि आपको W W W Herbal Maza dot com पर, अमेज़न फ्लिपकार्ट पर इजीली अवेलेबल हो जाएगा। बहुत चीप रेट में आपको मिलेगा और आपके एक ही बार के इस्तेमाल में तकरीबन 125 ग्राम इसके अंदर ये माजून आता है। इसी एक के इस्तेमाल से आपकी जो मोटिलिटी रेट है और SPERM क्वालिटी और क्वांटिटी बढ़ जाएगी। और अगर आपको किसी भी तरह की ज़रूरत है, आप मेरे से कंसल्ट करना चाहते हैं, तो दिए गए नंबर पर मुझे कंसल्ट कर सकते हैं। फ्री में मैं आपको आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दूंगा। इसको इस्तेमाल करने का तरीका बहुत आसान है। रात में सोने से पहले 5 ग्राम इसको दूध के साथ या गर्म पानी के साथ, हल्के निवाए गर्म पानी के साथ इस्तेमाल करना है। इस्तेमाल करने के बाद फ़ौरन आपको सोना नहीं है और इसको इस्तेमाल करते हुए मेरे से या हमारे किसी डॉक्टर से कंसल्टेशन में रहना है। इसको इस्तेमाल करने से पहले आप अपने सीमेन की एक बार रिपोर्ट करा लेंगे, फिर इसके बाद इस्तेमाल करने के बाद 15 दिन के बाद आप रिपोर्ट कराएंगे तो ज़रूर आपको उसमें कुछ ना कुछ अंतर महसूस होगा। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो हमें ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। इजाज़त दीजिए। Thank you so much.